चाहेंगे?
नहीं, भारतीय जनता पार्टी का एक इंटरनल अपना प्रोसेस है। उन्होंने मोहन यादव जी को अगर मध्य प्रदेश की कमान सौंपी है तो मैं मानता हूं कि एक नागरिक होने के नाते, एक विपक्ष का कार्यकर्ता होने के नाते मैं उनको बधाई देता हूं और आशा करता हूं कि उन्होंने जो वचन पत्र दिया है, मोदी की गारंटियां दी है, जो भावना किसानों के प्रति 3100 रुपये धान और 2700 रुपये गेहूं के दाम की बात की है, 3000 रुपये लाडली बहना की बात की है, पहली कैबिनेट में उनको लागू करना चाहिए।
कई नाम बड़े चल रहे थे मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री के लिए, लेकिन नए नाम आ गए। नरेंद्र सिंह तोमर को स्पीकर बना दिया गया, मुख्यमंत्री के लिए नाम चल रहा था। प्रहलाद पटेल का कहीं नाम नहीं है, कैलाश विजयवर्गीय का कहीं नाम नहीं है अभी तक।
नहीं, बात यह है कि कई लोग मुख्यमंत्री के नाम पे मैं बनूंगा मुख्यमंत्री और विधायक बन गए। अब चूंकि नई प्रोसेस हुई है तो अब क्षेत्र की जनता समझे, सोचे और साथ ही साथ मैंने जैसा कहा कि हमारा तो विपक्ष का एक भाव होता है कि हम कैसे प्रदेश की उन्नति में अपना योगदान दे पाए, इसलिए मोहन यादव जी और दो उप मुख्यमंत्री बने, सबको ढेर सारी शुभकामनाएं। और जैसा मैंने कहा, वचन पत्र लागू हो।
उच्च शिक्षा मंत्री आप रहे हैं, उसके बाद मोहन यादव रहे, किस तरह का आपका अनुभव रहा उनके साथ काम करने का, और खासकर आपके ही विभाग में?
नहीं, मैंने उनके साथ तो मैंने कोई काम किया नहीं। वो भी विधायक थे, मैं भी विधायक था, वो भी मंत्री थे, मैं भी मंत्री था, पर मुझे नहीं लगता है कि उन्होंने कोई ऐसी गहरी छाप छोड़ी हो विभाग की कि जिसको याद करते से मोहन यादव याद आए। पर फिर भी ऐसा ज़रूरी नहीं है।
एक
हम तो आशा करेंगे कि वो प्रदेश की समृद्धि और उन्नति में पॉजिटिव सकारात्मक योगदान दे और प्रदेश उन्नत होगा तो नेचुरल है यहाँ के आवाम, यहाँ की जनसंख्या, यहाँ की जनता का असर होगा, जीवन स्तर सुधरेगा। तो हमारी आशाएं सकारात्मक विपक्ष की होने के नाते उनका हम सहयोग करेंगे और प्रदेश उन्नत बने, समृद्ध बने। और साथ ही साथ सबसे बड़ी बात, वचन पत्र पूरा हो। पहली कैबिनेट में, दूसरी कैबिनेट में, तीसरी कैबिनेट में जो बोला आपने सब करो।
पूरे चुनाव में ओबीसी का मुख्य मुद्दा रहा और ओबीसी मुख्यमंत्री बनाया है बीजेपी ने।
हाँ, नेचुरल है, स्वाभाविक है। पहले थे वो भी ओबीसी थे, अब वो भी ओबीसी थे, उनके पहले थे वो भी ओबीसी थे। तो ये मतलब कोई नई बात नहीं है, बट जरूर ये है कि प्रदेश समृद्ध हो।
अच्छा, कैलाश विजयवर्गीय, प्रहलाद पटेल का भी नाम घोषित नहीं हुआ है, किस तरह देखते हैं इंदौर की अपेक्षा एक बार फिर से की जाए?
इंदौर का भी अगर बनता तो कैलाश विजयवर्गीय चूंकि यहाँ के थे, इंदौर के गौरव का विषय था। मैं इंदौर का हूँ, इसलिए मेरे लिए तो ज़्यादा अच्छा होता कि कैलाश विजयवर्गीय जी होते, पर चूंकि वो नहीं है तो मालवा के हैं, मालवा के भी नहीं है तो प्रदेश हमारा है और प्रदेश उन्नत होगा तो भी हम तो मतलब एक विपक्ष के होने के नाते खुश रहेंगे।